आज की इस वीडियो में हम लोग class 10 Mathematics का chapter 4 quadratic equation chapter का एक्सरसाइज 4.3 से क्वेश्चन नंबर 1 के अंडर में ये जो चार क्वेश्चन है इन चारों क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इससे पहले फ्रेंड्स class 10 Mathematics का बहुत सारे चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करा दिया है। सारे चैप्टर्स का वीडियोस का प्लेलिस्ट का लिंक्स इस वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएगा। आप उन लिंक्स के ऊपर क्लिक करके उन सारे वीडियोस को एक एक करके देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो class 10 Mathematics के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 1 में बोल रहा है, देखिए find the roots of the following quadratic equations if they exist by the method of completing the square. Completing the square method use करके यहाँ पर चार इक्वेशंस दिया गया है, इन चारों इक्वेशंस को सॉल्व करके हमें रूट्स निकालना है। चलिए एक एक करके सॉल्व करते हैं। रोमान 1 में यहाँ पर दिया गया है, देखिए रोमान 1 में two x square minus seven x plus three equal to zero, ये इक्वेशन हमें दिया गया है। हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है by completing the square method use करके। तो यहाँ पर ये मेथड किस तरह से किया जाता है, तो इस मेथड को करने के लिए हम लोग पहले क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में हमें यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 1 बनाना पड़ेगा। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 1 बनाने के लिए हम लोग इस पूरा इक्वेशन को 2 से डिवाइड देंगे, क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 2 है तो हम लोग 2 से डिवाइड दे देंगे। तो 2 से जब हम लोग इस इक्वेशन को डिवाइड देंगे तो हर एक टर्म को जब हम लोग 2 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर देखिए two x square by two, तो ये हो जाएगा आपका x square minus seven x by two करेंगे तो ये हो जाएगा आपका seven by two into x plus यहाँ पर 3 को जब हम लोग 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा आपका three by two is equal to zero. तो पहला स्टेप में हमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 1 बनाना है। उसके लिए अगर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पर 3 रहता तो हम लोग यहाँ पर उस टाइम में इस इक्वेशन को 3 से डिवाइड देते। तो यहाँ पर इस केस में 2 है तो 2 से हम लोगों ने यहाँ पर डिवाइड दिया। अभी हम लोगों को क्या करना है, अभी हम लोगों को अगर यहाँ पर माइनस साइन है तो इस केस में हमें यहाँ पर इस इक्वेशन को x minus b whole square form में कन्वर्ट करना है, और अगर यहाँ पर प्लस साइन है तो उस केस में हमें इस इक्वेशन को x plus a whole square form में कन्वर्ट करना है।
अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर x square x minus b whole square अगर हम लोग इसको ब्रेक करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखिए x square minus two into x into b plus b square, ये इसका फॉर्मूला होता है। सिमिलरली अगर हम लोग इसको ब्रेक करेंगे तो ये फॉर्मूला होता है आपका x square plus two into x into a plus a square, ये इसका फॉर्म होता है। तो यहाँ पर देखिए क्योंकि माइनस है तो हम लोग इस इक्वेशन को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। इस फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद हम लोग इस फॉर्म को रिप्लेस करके x minus b whole square form में लिख लेंगे। चलिए यहाँ पर कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर माइनस, तो यहाँ पर टू एक्स इंटू बी देना है। तो यहाँ पर देखिए टू हम लोग, हम लोग यहाँ पर खुद से दे रहे हैं तो टू दे दिया। अब यहाँ पर देखिए एक्स, यहाँ पर एक्स दे दिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए seven by two into x, x तो हम लोगों ने दे दिया। तो यहाँ पर देखिए सेवन लाना है न्यूमरेटर में, तो हम लोगों ने सेवन दे दिया और नीचे यहाँ पर टू लाना है। तो टू यहाँ पर देने के लिए अगर हम लोग यहाँ पर टू दे देंगे तो उसके इसमें टू टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर सिर्फ सेवन एक्स रहेगा। हमें यहाँ पर चाहिए सेवन बाई टू, तो सेवन बाई टू करने के लिए यहाँ पर हम लोगों को क्या देना पड़ेगा, यहाँ पर हम लोगों को फोर देना पड़ेगा। तो उस केस में देखिए टू से इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा आपका seven by two into x, seven by two x. तो यहाँ पर हम लोगों को b मिल गया, क्या मिला है सेवन बाई फोर। तो प्लस देखिए यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, प्लस देखिए हम लोगों को b का स्क्वायर लिखना है। तो b का स्क्वायर मतलब seven by four whole square, seven by four whole square. तो ये जो टर्म है ये हम लोगों ने खुद से लिखा है, तो ये टर्म एक्स्ट्रा लिखा गया है, इसीलिए इस टर्म को यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा मतलब minus seven by four whole square, और यहाँ पर देखिए प्लस थ्री बाई टू, ये टर्म तो हम लोगों ने यहाँ पर लिखा ही नहीं, तो plus three by two is equal to zero. मेरे ख्याल से ये लाइन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट इसको सिंप्लीफाई करते हैं। This implies, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से लेके, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है, देखिए x square minus two into x into seven by four plus seven by four whole square, तो ये इस फॉर्म में है, तो इस फॉर्म में है, that means इसको हम लोग क्या लिखेंगे, इसको हम लोग लिखेंगे x minus b के प्लेस में यहाँ पर है आपका सेवन बाई फोर, तो इसको हम लोग लिखेंगे x minus seven by four whole square. बाकी यहाँ पर जो टर्म रह गया है, जैसे कि यहाँ पर minus seven by four whole square plus three by two, ये दोनों टर्म्स को हम लोग राइट साइड में लेके जाएँगे। तो इन दोनों टर्म्स को अगर हम लोग राइट साइड में लेके जाएँगे तो ये क्या हो जाएगा, ये seven by four whole square ये माइनस साइन में है तो ये राइट साइड में जाएगा तो ये हो जाएगा आपका plus seven by four whole square, और ये three by two plus sign में है, ये राइट साइड में जाएगा तो ये हो जाएगा आपका minus three by two. This implies, अब देखिए this implies x minus seven by four whole square is equal to, तो यहाँ पर देखिए सेवन का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन डिवाइडेड बाई फोर का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा आपका sixteen minus minus three by two. So this implies, this implies x minus seven by four whole square is equal to, अब देखिए यहां पर देखिए 2 और 16 का जब हम लोग एलसीएम लेंगे तो 2 और 16 का एलसीएम आ जाएगा आपका 16। तो यहां पर हम लोगों ने लिख लिया 16। अब 16 से इसको डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 1, 1 इंटू 49 करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 49, देन माइनस 2 से इसको डिवाइड करेंगे, 2 से 16 को जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 8, 8 इंटू 3 यह आ जाएगा आपका 24। So this implies, this implies x minus seven by four whole square is equal to, अब न्यूमरेटर में देखिए 49 माइनस 24 करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 25 और नीचे है हमारे पास 16। अब दिस इंप्लाइज, अब यहां पर हम लोग स्क्वायर को छोड़ देंगे तो जब हम लोग x minus seven by four से हम लोग जब स्क्वायर को छोड़ देंगे तो राइट साइड में क्या लगेगा, राइट साइड में हमें plus minus root over of 25 by 16 लिखना पड़ेगा। जैसे कि अगर x square equal to a हो, x square equal to a हो तो x का वैल्यू क्या होता है, x का वैल्यू होता है plus minus root over of a. तो यहां पर देखिए हम लोगों ने स्क्वायर को छोड़ दिया, तो स्क्वायर को छोड़ दिया, अगर हम लोग स्क्वायर को छोड़ देंगे तो राइट साइड में क्या देना पड़ेगा, राइट साइड में हमें देना पड़ेगा plus minus root over of 25 by 16 देना पड़ेगा। This implies x minus seven by four is equal to plus minus, अब देखिए 25 का रूट कितना होता है, 25 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 25 को हम लोग लिख सकते हैं रूट ओवर ऑफ 5 स्क्वायर, और स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 5। तो 25 का रूट आ गया आपका 5 और 16 का रूट होता है आपका 4, क्योंकि 16 को हम लोग 4 स्क्वायर लिख सकते हैं और स्क्वायर रूट कैंसिल होके अल्टीमेटली आ जाएगा 4। सो यहां पर हमें मिला है देखिए x minus seven by four is equal to plus minus five by four. So यहां से हम लोग लिख सकते हैं x is equal to seven by four को राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका plus seven by four plus minus five by four. This is equal to, आप देखिए यहां से हम लोग दो केस लिख सकते हैं, एक क्या है, एक है आपका seven by four plus five by four और दूसरा है आपका seven by four minus five by four. तो यहां पर हम लोग यहां से लिखेंगे seven by four plus five by four एक केस हो गया और दूसरा केस है आपका seven by four minus five by four. This is equal to, अब यहां पर इन दोनों से यहां पर एलसीएम क्या है, देखिए इन दोनों से यहां पर एलसीएम आ रहा है आपका 4, 4 से इसको डिवाइड करेंगे 1, 1 इंटू सेवन यहां पर आ जाएगा आपका 7, देन प्लस 4 से इसको डिवाइड करेंगे 1, 1 इंटू 5 यहां पर आ गया आपका 5, देन कॉमा 4 और 4 यहां पर हम लोग एलसीएम लेंगे तो यहां पर आ जाएगा आपका 4, 4 से इसको डिवाइड करेंगे तो यहां पर 1 आ रहा है, 1 इंटू सेवन यहां पर आ गया आपका 7, देन माइनस 4 से इसको डिवाइड करेंगे तो 1, 1 इंटू 5 तो यहां पर आ गया आपका 5। This is equal to 7 plus 5 करेंगे तो यह आ जाएगा आपका twelve by four comma seven minus five तो यह आ गया आपका टू बाई फोर। तो फाइनली यहां पर कैंसिल करेंगे तो यह आ गया आपका 3 और यहां पर देखिए कैंसिल करेंगे तो यह आ जाएगा यहां पर हाफ। तो फाइनली x का वैल्यू आ गया आपका three comma half. That means the roots of the following quadratic equation are three and half. So finally यहां पर आप लोग लिखेंगे therefore, therefore the roots are, therefore the roots are three comma half. मेरे ख्याल से इस रोमान वन का सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए फ्रेंड्स रोमान टू को सॉल्व करते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो class 10 Mathematics के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रोमान टू में यहां पर दिया गया है देखिए two x square plus x minus four equal to zero. तो इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। यहां पर दिया गया है देखिए two x square plus x minus four equal to zero हमें दिया गया है। तो फर्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में हम लोग यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बनाएंगे। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पर टू है तो टू से हम लोग इस पूरा इक्वेशन को डिवाइड दे देंगे। तो जब हम लोग टू से इस पूरा इक्वेशन को डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस इस टर्म को हम लोग जब टू से डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका x by two, then minus इस टर्म को हम लोग जब टू से डिवाइड करेंगे तो ये फोर बाई टू करेंगे तो ये आ जाएगा आपका टू is equal to zero. अभी हम लोगों को यहां पर प्लस साइन है, that means हम लोगों को इसको x plus b whole square form में कन्वर्ट करना है। और x plus b whole square इसको हम लोग ब्रेक करेंगे तो यह आ जाएगा आपका x plus two into x into b plus b square. That means इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को, इस फॉर्म को हमें इस फॉर्म में लाना है, उसके बाद हम लोग इसको चेंज करके इस फॉर्म में लिख लेंगे। सो this implies, this implies यहां पर x square plus two into, ये खुद से लिख रहे हैं, टू इंटू एक्स इंटू, अभी हम लोगों को बी देना है, बी हम लोगों को देना है। देखिए यहां पर एक्स है, यहां पर एक्स लिख लिया, यहां पर हाफ बनाना पड़ेगा। तो यहां पर हाफ बनाने के लिए हम लोगों को, अगर हम लोग यहां पर हाफ लिखेंगे, वन बाई टू लिखेंगे तो उस केस में देखिए टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर देखिए एक्स रहेगा सिर्फ। हम लोगों को यहां पर हाफ एक्स बनाना है, तो हाफ एक्स बनाने के लिए यहां पर हम लोगों को क्या देना पड़ेगा, यहां पर हम लोगों को फोर देना पड़ेगा। तो इस केस में देखिए टू से इसको काटेंगे तो एक्स बाई टू हो रहा है, that means हम लोगों को बी मिल गया वन बाई फोर। तो प्लस देखिए two into x into b मिल गया, प्लस बी स्क्वायर मतलब plus one by four whole square. तो one by four whole square ये टर्म मैंने एक्स्ट्रा लिखा है, हम लोगों ने एक्स्ट्रा लिखा है, तो इसीलिए हम लोग यहां पर माइनस कर देंगे, minus one by four whole square, और यहां पर माइनस टू है, so minus two is equal to zero. मेरे ख्याल से ये लाइन किस तरह से हम लोगों ने फॉर्म किया आप लोगों को समझ में आया होगा। This implies, अब देखिए फ्रेंड्स यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक जो एक्सप्रेशन से, इन एक्सप्रेशन का हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए x plus x plus one by four whole square is equal to, बाकी जो दो टर्म है इन दोनों टर्म्स को हम लोग राइट साइड में लेके जाएंगे। तो इन दोनों टर्म्स को जब हम लोग राइट साइड में लेके जाएंगे, ये साइन देखिए माइनस है, one by four whole square का साइन माइनस है, तो ये राइट साइड में जाएगा तो ये हो जाएगा आपका plus one by four whole square, then minus two, इसका साइन भी माइनस है, टू का साइन भी माइनस है, तो इसको राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका प्लस टू। This implies, X plus one by four whole square is equal to, अब देखिए वन स्क्वायर करेंगे तो यह आ जाएगा आपका वन, फोर स्क्वायर करेंगे तो यह आ जाएगा आपका sixteen plus two. So this implies, यहां पर देखिए यहां से हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए x plus one by four whole square is equal to, यहां पर देखिए एलसीएम लेंगे तो सिक्सटीन और टू के नीचे कितना है, टू के नीचे तो वन है, तो सिक्सटीन और वन का एलसीएम आ जाएगा आपका सिक्सटीन, सिक्सटीन से इसको डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका वन, और वन इंटू वन करेंगे तो यह आ जाएगा आपका वन प्लस वन से सिक्सटीन को डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू टू करेंगे तो यह आ जाएगा आपका thirty two. So this implies x plus one by four whole square is equal to x plus one by four whole square is equal to, तो यहां पर देखिए वन प्लस थर्टी टू करेंगे तो यह आ जाएगा आपका थर्टी थ्री और नीचे है हमारे पास sixteen. So this implies, this implies यहां पर देखिए हम लोग स्क्वायर को छोड़ देंगे, तो जब हम लोग स्क्वायर को छोड़ेंगे तो यह हो जाएगा आपका plus minus root over of thirty three by sixteen, plus minus root over of thirty three by sixteen. This implies x plus one by four is equal to plus minus, अब देखिए रूट ओवर ऑफ थर्टी थ्री तो हमें पता नहीं है, तो रूट ओवर ऑफ थर्टी थ्री को हम लोग ऐसे ही रख देंगे और नीचे ही आपका रूट ओवर ऑफ सिक्सटीन, तो रूट ओवर ऑफ सिक्सटीन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, रूट ओवर ऑफ सिक्सटीन को हम लोग लिख सकते हैं four. So this implies, this implies यहां से देखिए वन बाई फोर को हम लोग राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, this is equal to x, x is equal to, यहां पर देखिए वन बाई फोर जब हम लोग राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस वन बाई फोर और यहां पर आपका plus minus root over of thirty three by four. So यहां से दो फॉर्म आ रहा है, एक क्या है देखिए, एक है आपका one by four plus root over of thirty three by four और दूसरा है आपका minus one by four minus root over of thirty three by four. So यहां से देखिए जब हम लोग इन दोनों टर्म का एलसीएम लेंगे तो यह आ जाएगा एलसीएम आपका, आपका फोर आ जाएगा, फोर से फोर को डिवाइड करेंगे one, one into one one, तो यहां पर माइनस वन प्लस फोर से फोर को डिवाइड करेंगे one, one into root thirty three, तो ये हो जाएगा आपका root over of thirty three comma यहां पर देखिए फोर और फोर का एलसीएम हो जाएगा आपका फोर, फोर से फोर को डिवाइड करेंगे वन, वन इंटू वन, तो यहां पर आ जाएगा आपका minus one, then minus four से इसको डिवाइड करेंगे तो फोर से फोर को जब डिवाइड करेंगे वन आ जाएगा, वन इंटू रूट थर्टी थ्री, तो ये आ जाएगा आपका root over of thirty three. That means x का वैल्यू आ गया आपका root over of thirty three minus one by four और minus root over of thirty three minus one by four. तो फाइनली हम लोग यहां पर लिखेंगे therefore the roots are, therefore roots are Roots are minus one plus root over of thirty three by four, minus one plus root over of thirty three by four एक है, और दूसरा है आपका minus one minus root over of thirty three by four. तो ये आपका दो रूट्स आ गए और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए इस वीडियो का रोमान थ्री को सॉल्व करते हैं। रोमान थ्री में यहां पर बोल रहा है देखिए four x square plus four root three x plus three is equal to zero. इस इक्वेशन को हमें completing the square method use करके सॉल्व करना है। चलिए इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो class 10 Mathematics के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसका सॉल्यूशन के स्टार्टिंग में ही हम लोगों को यहां पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बनाना है। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बनाने के लिए हम लोग इस पूरा इक्वेशन को यहां पर फोर है तो फोर से डिवाइड दे देंगे। तो हर एक टर्म को जब हम लोग फोर से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस, इस टर्म को जब हम लोग फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर हो जाएगा आपका रूट थ्री एक्स। इस टर्म को जब हम लोग फोर से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा आपका three by four is equal to zero. अभी हम लोगों को यहां पर प्लस है, that means हम लोगों को इसको x plus b whole square form में लाना है और x plus b whole square अगर हम लोग लिखेंगे तो यह हो जाएगा आपका x square plus two into b into x plus plus b square. तो इस फॉर्म में हमें इस इक्वेशन को लाना है। उसके बाद हम लोग इस एक्सप्रेशन को चेंज करके x plus b whole square लिख लेंगे। चलिए इसको कन्वर्ट करते हैं। So x square plus two into x, अभी हम लोगों को यहां पर b देना है। अब यहां पर देखिए root three into x, x तो हम लोगों ने दे दिया, तो रूट थ्री देना है, तो रूट थ्री, तो सिर्फ रूट थ्री देंगे तो काम नहीं चलेगा क्योंकि यहां पर टू तो नहीं है, तो टू को कैंसिल देना पड़ेगा। सो टू को कैंसिल देने के लिए यहां पर हम लोगों को डिवाइडेड बाई टू देना पड़ेगा। तो इस केस में देखिए टू टू कैंसिल हो गया, root three into x root three x हो गया। सो प्लस यहां पर देखिए बी कितना हम लोगों को मिला है, बी मिला है रूट थ्री बाई टू, तो plus root three by two whole square हमें लिखना है, तो हम लोगों ने यहां पर लिख लिया। अब देखिए plus root three by two whole square ये टर्म हम लोगों ने एक्स्ट्रा लिखा है, तो minus minus root over of three by two whole square यहां पर करना पड़ेगा क्योंकि ये plus root over of three by two whole square ये टर्म हम लोगों ने एक्स्ट्रा ऐड किया, इसीलिए इस टर्म को यहां पर सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो हम लोगों ने इतना तक कर लिया, तो हमारे पास एक्स्ट्रा एक टर्म है देखिए थ्री बाई फोर, तो plus three by four is equal to zero. This implies, अब देखिए फ्रेंड्स यहां से लेके यहां तक इस एक्सप्रेशन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस एक्सप्रेशन को हम लोग लिख सकते हैं x plus root over of three by two whole square minus, अब देखिए यहां पर ये क्या है, देखिए root over of three whole square मतलब ये हो जाएगा आपका थ्री और नीचे है आपका टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर करेंगे ये हो जाएगा आपका फोर, देन प्लस प्लस हमारे पास है आपका three by four is equal to zero, so minus three by four plus three by four ये आपका कैंसिल हो गया। सो दिस इंप्लाइज, तो फाइनली हमारे पास रिमेनिंग क्या है, देखिए x plus root over of three by two whole square is equal to zero, तो x plus root over of three by two whole square is equal to zero. तो इससे हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए इससे हम लोग लिख सकते हैं x plus root over of three by two into में फिर से x plus root over of three by two whole square, x plus root over of three by two whole square नहीं, ये होल स्क्वायर को हम लोग x plus root over of three by two into x plus root over of three by two equal to zero लिख सकते हैं। So product of two numbers equal to zero, इससे हम लोग क्या लिख सकते हैं, x plus root over of three by two equal to zero और x plus root over of three by two is equal to zero. So this implies यहां से हम लोग लिख सकते हैं x equal to minus root over of three by two और यहां से हम लोग लिख सकते हैं x equal to minus root over of three by two. तो फाइनली यहां पर रूट्स आ गया आपका minus root over of three by two और minus root over of three by two. Therefore, therefore roots are, therefore roots are minus root over of three by two comma minus root over of three by two. तो यहां पर इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ गया और मेरे ख्याल से रोमान थ्री का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए यहां पर इस वीडियो का लास्ट रोमान फोर को सॉल्व करते हैं। रोमान फोर में यहां पर दिया गया है देखिए two x square plus x plus four equal to zero, इस इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है completing the square method use करके। तो यहां पर हम लोगों को दिया गया है देखिए two x square plus x plus four is equal to zero. तो हम लोगों को पहला स्टेप में यहां पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बनाना है। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन बनाने के लिए हम लोगों को क्या करना है, इस पूरा इक्वेशन को टू से डिवाइड देना है। तो टू से जब हम लोग हर एक टर्म को डिवाइड देंगे तो ये हो जाएगा आपका x square plus x square plus, यहां पर इस टर्म को जब हम लोग टू से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा आपका x by two plus four को जब टू से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा आपका plus two is equal to zero. So this implies, this implies अभी यहां पर प्लस है नहीं, दैट मींस इस एक्सप्रेशन को, इस इक्वेशन को हम लोगों को x plus b whole square form में लाना है और x plus b whole square form में हम, हम लोग तभी लिख सकते हैं जब हम लोग इस इक्वेशन को इस फॉर्म में बना देंगे, two into x into b plus b square, इस फॉर्म में जब हम लोग बना देंगे, इस फॉर्म को चेंज करके हम लोग x plus b whole square लिख पाएंगे।
चलिए शुरू करते हैं इसको कन्वर्ट करना। तो x square plus two into x, अभी हम लोगों को बी देना है, तो यहाँ पर देखिए एक्स बाई टू है, तो एक्स तो हम लोगों ने दे दिया। अभी बाई टू करने के लिए यहाँ पर देखिए टू ऑलरेडी यहाँ पर है, तो यहाँ पर बाई टू करने के लिए हम लोगों को वन बाई फोर देना है, वन बाई फोर देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर टू से जब इसको काटेंगे तो यहाँ पर टू आ जाएगा, तो उसके इसमें एक्स बाई टू हो जाएगा। सो बी हम लोगों को यहाँ पर मिल गया one by four. So b one by four है तो प्लस हम लोगों को बी स्क्वायर देना है, तो बी स्क्वायर देना है that means plus one by four whole square देना पड़ेगा। अब plus one by four whole square, तो ये टर्म मैंने एक्स्ट्रा लिखा है, तो इसीलिए हम लोगों को यहाँ पर minus one by four whole square देना पड़ेगा, then plus two is equal to zero. This implies, अब देखिए फ्रेंड्स यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक जो एक्सप्रेशन है, इस एक्सप्रेशन को हम लोग लिख सकते हैं x plus one by four whole square, then minus one square ये हो जाएगा आपका वन, और नीचे है आपका, इसको हम लोग राइट साइड में लेके जाते हैं, चलिए इक्वल टू, इसको हम लोग जब राइट साइड में लेके जाएंगे तो यह आ जाए, यह आपका minus one by four whole square है, तो इसको जब हम लोग राइट साइड में लेके जाएंगे तो यह हो जाएगा आपका plus one by four whole square, और टू यहाँ पर प्लस साइन में है, इसको हम लोग जब राइट साइड में लेके जाएंगे तो यह हो जाएगा आपका minus two. So this implies x plus one by four whole square, x plus one by four whole square is equal to one का स्क्वायर वन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो one by sixteen minus two. So this implies x plus one by four whole square is equal to, यहां पर देखिए एलसीएम क्या आ जाएगा, यहां पर एलसीएम आ जाएगा आपका सिक्सटीन, सिक्सटीन से सिक्सटीन को डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका वन, वन इंटू वन करेंगे तो यह आ जाएगा आपका वन। नेक्स्ट यहां पर टू से सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो यह आ जाएगा आपका थर्टी टू। तो फाइनली यहां पर हमारे पास आ रहा है देखिए x plus one by four whole square is equal to one minus thirty two, तो वन माइनस थर्टी टू यह आ जाएगा आपका माइनस थर्टी वन बाई सिक्सटीन। अब देखिए यहां पर नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट हम लोग जब स्क्वायर छोड़ेंगे तो राइट साइड में क्या आ जाएगा, राइट साइड में यहां पर आ जाएगा plus minus root over of thirty one by sixteen. अब यहां पर एक दिक्कत है क्योंकि root over of negative number हम लोग नहीं निकाल ले सकते, root over of any negative number does not exist, root over of negative number ये इमेजिनरी हो जाता है, और इमेजिनरी तो हम लोग यहाँ पर रियल नंबर लेके काम कर रहे हैं यहाँ पर, इसीलिए हम लोगों को root over of minus thirty one by sixteen इसको हम लोग नहीं निकाल सकते। तो यहां पर देखिए हम लोग कंक्लूजन में लिखेंगे since there does not exist any real value of x for which x plus one by four whole square is negative. That means ऐसा कोई भी रियल नंबर नहीं है, ऐसा कोई भी रियल नंबर नहीं है जिसके लिए x plus one by four whole square इस पूरा एक्सप्रेशन का वैल्यू नेगेटिव हो। That means यहां पर ऐसा कोई x नहीं है इस, इस एक्सप्रेशन का वैल्यू नेगेटिव हो। That means यहां पर इस इक्वेशन का कोई भी रियल रूट नहीं है, इस इक्वेशन का कोई भी रियल रूट नहीं है। तो यहां पर हम लोग लिखेंगे यहां पर हम लोग लिखेंगे there does not exist, there does not exist, there does not exist any real value of x, any real value of x, there does not exist any real value of x for which, for which x plus 1 by 4 whole square is negative, is negative. That means ऐसा कोई भी real value of x नहीं है जिसके लिए x plus 1 by 4 whole square का वैल्यू नेगेटिव हो। That means ऐसा कोई भी रियल रूट नहीं है इस इक्वेशन का। तो फाइनली हम लोग लिखेंगे therefore there is no real root for the given equation. तो therefore there is no real root of the given of the given equation. और मेरे ख्याल से ये चारों क्वेश्चंस का सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल मैथमेटिक्स गुरु को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you friends for watching this video.